Groww app के ज़रिए आप कैसे शेयर्स खरीद सकते हो, कैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो, trading कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ groww app के ज़रिए। आज बात करेंगे groww app और शेयर मार्केट की, क्योंकि groww app के ज़रिए आप अपने फ़ोन से ही शेयर्स खरीद सकते हो, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो। तो आज बात करेंगे groww app से शेयर मार्केट की एबीसीडी पूरी जानेंगे groww app से कैसे आपको शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना है, कैसे स्टॉक्स बाय करने हैं। तो ये सब आप फ़ोन की स्क्रीन से कर सकते हो, मतलब फ़ोन से ही कर सकते हो। और फ़ोन की स्क्रीन पे ले जाके आपको समझाएंगे कैसे आपको groww app को डाउनलोड करना है, कैसे groww को यूज़ करना है, कैसे groww से शेयर खरीदने हैं। तो चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पे।
Groww app के ज़रिए आपको कैसे शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना है, शेयर मार्केट से शेयर कैसे खरीद सकते हो वो भी groww app के ज़रिए, स्टॉक में trading कैसे कर सकते हो। आज सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे groww app की और शेयर मार्केट की। तो चलते हैं groww app के अंदर। और अगर आपके फ़ोन में groww app नहीं है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इजीली उस लिंक पे क्लिक करके groww app को डाउनलोड कर सकते हो। तो अब चलते हैं groww app के अंदर। और groww app के अंदर जाने के बाद कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। कुछ इस तरह का इंटरफेस है groww app का। और यहाँ पे आप देख सकते हो बैलेंस अवेलेबल फॉर स्टॉक्स। जब भी आप फंड ऐड करोगे तो आपका फंड यहाँ ऊपर दिखाएगा कितना फंड आपने ऐड रख, कर रखा है स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट के लिए। या तो यहाँ पे नीचे तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं। स्टॉक्स का ऑप्शन है ये पहला, ये पेज स्टॉक्स का है, दूसरा पेज है म्यूचुअल फंड्स का और तीसरा है गोल्ड का। तो आप यहाँ से इस ऐप के ज़रिए गोल्ड में भी इन्वेस्ट कर सकते हो और साथ के साथ म्यूचुअल फंड्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हो और साथ के साथ स्टॉक मार्केट में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। मार्केट इंडिसेस देखने को मिलेंगी यहाँ पे आपको, स्टॉक न्यूज़ देखने को मिलेंगी। और मेन चीज़ है आपको स्टॉक कैसे ख़रीदना है। अगर आपको कोई स्टॉक ख़रीदना है मान लो, तो यहाँ पे देखो टॉप गेनर्स भी आपको देखने को मिलेंगे। टॉप गेनर्स मीन्स जो शेयर्स इस टाइम पे हाई चल रहे हैं, ऊपर चल रहे हैं, ठीक है, जिनका परफॉर्मेंस इस टाइम पे अच्छा चल रहा है। जैसे अब ये पिरामल एंटरप्राइजेज है और इसके शेयर का प्राइस आप देख सकते हो, अभी ये चौबीस सौ सतासठ रुपये का है। और यहाँ पे इसका आपका करंट प्राइस भी दिखाता रहेगा क्योंकि मार्केट अभी लाइव है, अभी मार्केट बंद नहीं हुआ है। तो अब इसने जो 148 तक ये ऊपर आया है और 6.3% का इसने रिटर्न दिया है एक दिन में ही।
सिक्स परसेंट तक का। और अगर अब इसकी बात करें हम, अगर हमें मान लो पीरामल एंटरप्राइजेस का शेयर ख़रीदना है तो नीचे सेल और बाय का ऑप्शन दिख रहा है, तो हमें बाय पे क्लिक करना है। बाय पे खरीदने के लिए हमें एक तो देखो यहाँ पे डिलीवरी, देखो टाइप में आपको क्या करना है, टाइप में आप इंट्राडे भी कर सकते हो, डिलीवरी भी कर सकते हो। तो आपको डिलीवरी वो डिलीवरी वो होती है कि जो आप शेयर खरीद के रख लेते हो, आपको जब तक होल्ड करना है आप होल्ड कर सकते हो। और इंट्राडे वो होता है, इंट्राडे में आप एक दिन में ही शेयर खरीदते हो और एक, एक दिन में ही आप बेच देते हो। अगर आप नहीं बेचते तो आपका ब्रोकर उस शेयर को बाय मतलब बेच देगा खुद ही, और उसी दिन ही बेच देगा जिस जिस टाइम उसका प्राइस जितना भी चल रहा होगा उसी रेट पे वो बेच देगा। तो इंट्राडे में हम एक दिन में ही पैसे कमाते हैं, एक दिन में ही लेते हैं और एक दिन में ही बेच देते हैं। सिंपल वर्ड्स में अगर मैं इंट्राडे की बात करूं तो एक दिन में पैसा कमाओ और एक दिन में ही शेयर लो और एक दिन में ही बेच दो। और डिलीवरी वो होती है कि हमें उस शेयर को होल्ड करके रखना होता है, चाहे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हो, चाहे तीन चार महीने के लिए हो, चाहे पाँच छः महीने के लिए या एक साल के लिए हो, वो आप पे डिपेंड करता है। अब मार्केट दो है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। तो एनएससी या बीएसई, आप ये शेयर एनएससी में ख़रीदना चाहते हो या बीएसई में ख़रीदना चाहते हो तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो बीएसई या एनएससी, ठीक है। अब प्राइस मार्केट का, और तो मार्केट प्राइस अभी चल रहा है चौबीस सौ इकहत्तर रुपये में, बहत्तर हो गया है। अब इस इस प्राइस में आपको ख़रीदना है, ठीक है। तो हम चलते हैं यहाँ पे, आपको क्वांटिटी भी आप डाल सकते हो। मान लो आपको कितने शेयर ख़रीदने हैं, मान लो यहाँ पे हमें दो हज़ार और दो हज़ार एक शेयर ख़रीदने हैं, तो हमारा ये टोटल प्राइस यहाँ पे हो गया है, कुछ ज़्यादा ही हो गया। खैर ये आपको समझाने के लिए मैंने बताया। और और यहाँ पे आपको अवेलेबल बैलेंस आपका ज़ीरो है। आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो आपको नेट बैंकिंग, आपका जो आप बैंक डिटेल फिल करोगे तो वहाँ से आप फंड ऐड कर सकते हो जितने का भी आपको शेयर खरीदना है। ये तो पिरामल एंटरप्राइजेस की बात होगी। मान लो आपको कोई और शेयर ख़रीदना है, किसी और शेयर की हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे टॉप लूज़र्स भी आपको देखने को मिलते हैं, आईपीओ भी देखने को मिलते हैं, आईपीओज में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। तो मान लेते हैं हमें टॉप गेनर्स में ही अडानी ट्रांसमिशन में हमें जो है इसको शेयर को ख़रीदना है, तो बाय पे क्लिक करेंगे, वही प्रोसीजर है सेम, जितनी क्वांटिटी आपको चाहिए उतना आप डाल सकते हो, ठीक है। एक एक शेयर ख़रीदना है तो हमें दो, जितना भी हमें डालना है उतना डालना पड़ेगा। और तो इस तरह से आप शेयर्स खरीद सकते हो। बाय और सेल बिल्कुल आसान है। यहाँ पे आपको groww पे अकाउंट बनाना पड़ेगा अपना, पहले आपको अकाउंट सेटअप करना पड़ेगा तभी आप बाय कर पाओगे। लेकिन बाकी बहुत इजी है, groww से आप शेयर ख़रीदना बहुत इजी है, ठीक है, कोई ज़्यादा मुश्किल वाला काम नहीं है। और अगर आपका groww को लेके कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, आप पूछ सकते हो। Instagram आईडी है उस पर फॉलो कर सकते हो, टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर सकते हो, और साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल के साथ ज़रूर जुड़ सकते हो। यहाँ पे आपको ऐसी वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। और आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।